लोकसभा चुनाव में कई सीटों पर करारी हार के बाद भारतीय जनता पार्टी की निगाहें आगामी विधानसभा चुनाव पर हैं, खासतौर पर बिहार, पंजाब, दिल्ली, झारखंड, हरियाणा जैसे राज्यों पर। बता दें, इसी कड़ी में भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े दिग्गज नेता बैठकों पर बैठक कर रहे हैं और लोकसभा चुनाव में हुई गलतियों को लेकर के अपने समर्थकों और कार्यकर्ताओं को आगाह कर रहे हैं। इसी बीच केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari ने शुक्रवार को गोवा में BJP की कार्यकारिणी बैठक को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने अपने नेताओं और पार्टी की तारीफ की तो वहीं उन्हें आगाह भी कर दिया। आपको बता दें, Nitin Gadkari ने कहा कि BJP अलग सोच वाली पार्टी है और यही कारण है कि वह लगातार जनता का विश्वास जीतने में कामयाब हो रही है। इसके साथ ही उन्होंने भगवा दल को अतीत में कांग्रेस की गलतियों को दोहराने से बचने की भी बात कही। उन्होंने कहा, कांग्रेस ने अतीत में कई गलतियां की हैं जिसकी वजह से उसे सत्ता से बाहर होना पड़ा। अगर यही गलती हम भी करते हैं तो फिर उनके सत्ता से जाने और हमारे आने का कोई भी मतलब नहीं रह जाता है। करीब चालीस मिनट के भाषण में Nitin Gadkari ने पूर्व उप प्रधानमंत्री लाल कृष्ण आडवाणी की उस टिप्पणी का भी जिक्र किया जिसमें उन्होंने BJP को अलग सोच वाली पार्टी बताया था। उन्होंने कहा, आडवाणी जी कहते थे कि हम अलग सोच वाले हैं तो हमें यह समझना होगा कि हम अन्य राजनीतिक दलों से कितने अलग हैं। हमें यह जानना चाहिए कि राजनीति के जरिए सामाजिक और आर्थिक सुधार लाया जा सकता है। Nitin Gadkari ने अपने भाषण के दौरान जाति आधारित राजनीति के चलन की आलोचना करते हुए कहा, जो करेगा जात की बात उसे खानी पड़ेगी कसकर लात। वो बोले, मैं व्यक्तिगत तौर पर जातिगत चलन पर न चलने का निर्णय लिया हूं और जाति आधारित राजनीति में नहीं पड़ूंगा। गडकरी ने कहा कि व्यक्ति की पहचान उसके मूल्य से होती है, उसकी जाति से नहीं। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी इस वक्त विधानसभा चुनाव की तैयारियों में है। खासतौर पर इसी को लेकर के तमाम राज्यों में बैठकों का दौर शुरू हो चुका है। खासतौर पर उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार और पंजाब, दिल्ली जैसे राज्यों पर भारतीय जनता पार्टी की निगाहें टिकी हुई हैं। कई सीटों पर लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा और खासतौर पर Maharashtra और उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से बड़े झटके लगे हैं, इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी लगातार चिंतन मंथन कर रही है। और इसी कड़ी में जिस तरीके से Nitin Gadkari का यह बयान आया है, साफ तौर पर अपने कार्यकर्ताओं और समर्थकों को चेताना चाहते हैं। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next nine political byte के साथ।